हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम कक्षा आठ हिंदी विषय की पुस्तक बसंत भाग तीन के नवीनतम पाठ्यक्रम 2024-25 के अनुसार अध्याय तीन दीवानों की हस्ती के अभ्यास के समस्त प्रश्नों के उत्तर को जानेंगे। इससे पिछले वाली क्लास में हमने आपके अध्याय एक और अध्याय दो के अभ्यास के समस्त प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। अगर आपने वो क्लासेस नहीं देखी है तो फिर चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दी हुई है, वहां से आप उन क्लासेस को आराम से देख सकते हैं। तो चलिए क्लास हम शुरू करते हैं। देखें, पहला प्रश्न आपके सामने दिया हुआ है कि कवि ने अपने आने को उल्लास और जाने को आंसू बनकर बह जाना क्यों कहा है? कवि ने अपने आने को उल्लास और जाने को आंसू बनकर बह जाने को क्यों कहा है, इसके पीछे कारण क्या है? तो कवि ने अपने आने को उल्लास इसलिए कहा है क्योंकि जहां भी वह जाता है, यानी कवि जहां पर भी जाता है मस्ती का आलम लेकर जाता है। कवि जहां पर भी जाता है वह मस्ती का आलम लेकर जाता है, वहां लोगों के मन प्रसन्न हो जाते हैं। पर जब वह उस स्थान को छोड़कर आगे जाता है तब उसे तथा वहां के लोगों को क्या होता है, दुख होता है और विदाई के क्षणों में उसकी आंखों से आंसू बह निकलते हैं। तो देखो, कवि ने अपने आने को उल्लास इसलिए कहा है क्योंकि वह जहां पर भी जाता है तो वहां पर वह मस्ती का आलम लेके जाता है, वहां पर लोगों के मन प्रसन्न हो जाते हैं, वो लोगों को रोमांचित कर देता है। लेकिन जब कवि उस स्थान को छोड़कर जाता है तो वह कवि खुद और वहां के लोग क्या हो जाते हैं, दुखी हो जाते हैं और विदाई के उस क्षणों में वह अपनी आंखों में क्या कर लेता है, आंसू भर लेता है, उसकी आंखों से आंसू बह निकलते हैं। दूसरा प्रश्न है, भीख मंगों की दुनिया में बेरोक प्यार लुटाने वाला कवि ऐसा क्यों कहता है कि वह अपने हृदय पर असफलता का एक निशान भार की तरह लेकर जा रहा है? क्या वह निराश है या प्रसन्न है? भीख मंगों की इस दुनिया में बेरोक प्यार लुटाने वाला कवि ऐसा क्यों कहता है कि वह अपने हृदय पर असफलता का एक निशान भार की तरह लेके जा रहा है? क्या वह निराश है अथवा प्रसन्न है, ये आपको बताना है। तो यहाँ भिखमंगों की दुनिया से कवि का आशय है कि यह दुनिया केवल लेना जानती है, देना नहीं। कवि ने भी इस दुनिया को प्यार दिया पर इसके बदले में उसे प्यार नहीं मिला।
जिसकी वह क्या करता था, जिसकी वह आशा करता था, उस तरह का प्यार उसे नहीं मिला। कवि के लिए कि उसकी क्या है, कवि के लिए उसकी यह असफलता है। इसीलिए वह अपने हृदय पर असफलता का एक निशान बाहर की तरह लेकर जा रहा है। अतः कवि क्या है, यहाँ पर कवि निराश है। वह समझता है कि प्यार और खुशियां लोगों के जीवन में वह भरने में क्या रहा, वह असफल रहा। इस वजह से वह अपने की, अपने हृदय की असफलता पर, अपने हृदय के ऊपर असफलता का एक निशान बाहर की तरफ लेके जा रहा है कि वह दुनिया को इस प्यार और खुशियों से भरने में क्या रहा, असफल रहा, नाकाम रहा। वह जिस तरह लोगों से प्यार और खुशियां चाहता था वह उसे न दे पाया और न ही खुद उस तरह से पा पाया। इस वजह से वह निराश होकर क्या कर रहा है, निराश होकर जा रहा है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपका, कविता में ऐसी कौन सी बात है जो आपको सबसे अच्छी लगी? कविता के अंदर ऐसी कौन सी बात है जो आपको सबसे अच्छी लगी? तो कविता में कवि का जीवन के प्रति जो दृष्टिकोण है वो मुझे सबसे अच्छा लगा। कवि कहते हैं कि हम सबके सुख दुख क्या हैं, एक है, और हमें एक साथ ही इन सुखों और दुखों को क्या करना चाहिए, भोगना पड़ता है। कवि कह रहा है कि हम सभी के जो सुख दुख हैं वो एक समान है, एक जैसे हैं, और हमें एक साथ ही इन सुखों और दुखों को भोगना चाहिए। हमें दोनों परिस्थितियों का सामना समान भाव से करना चाहिए। आगे कवि क्या कह रहा है कि हमें चाहे सुख हो या दुख हो, दोनों ही परिस्थितियों का सामना एक समान भाव से करना चाहिए। ऐसी दृष्टिकोण रखने वाला व्यक्ति ही आज के जमाने में क्या रह सकता है, सुखी रह सकता है। कवि कहता है कि ऐसा दृष्टिकोण कि वो सुख और दुख दोनों ही परिस्थितियों में एक समान भाव रखता है, ऐसा ही व्यक्ति आज के जमाने में क्या हो सकता है, सुखी हो सकता है। आगे चौथा प्रश्न, भाषा की बात। संतुष्टि के लिए कवि ने छककर, जी भरकर और खुलकर जैसे शब्दों का प्रयोग किया है। इसी भाव को व्यक्त करने वाले कुछ और शब्द सोच कर लिखिए, जैसे हंसकर, गाकर। तो यहाँ पर देखो ऐसे शब्द कौन कौन से हैं, जैसे खींचकर, पीकर, मुस्कुराकर, देकर, मस्त होकर और सरोबार होकर। ये शब्द इसी तरह यहाँ पर कविता के अंदर या इस अध्याय के अंदर प्रयुक्त किए गए हैं। ठीक, तो इस तरह हमने आपके अध्याय तीन दीवानों के हस्ती के अभ्यास के समस्त प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको बहुत अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और ये मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि हमारे दो चैनल है, एक Govind Lectures और एक Govindmathlectures। इन दोनों चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि मेरी प्रत्येक क्लास की जानकारी आपको समय पर मिल सके। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक के लिए आप सबको जय हिंद, जय भारत।